नमस्कार दोस्तों, एक प्रश्न दिमाग में आया, कुछ लोगों ने पूछा कि हमारा एक परिवार है, हमारे एक परिवार में छः लोग रहते हैं, छः में से चार लोग तो भक्ति से जुड़े हुए हैं, ईश्वर की भक्ति करते हैं, अच्छे कर्म करते हैं, लेकिन दो लोग ऐसे हैं जो नॉनवेज खाते हैं, चिकन खाते हैं, मटन खाते हैं, मछली खाते हैं और भी चीज़ें खाते हैं, अंडा खाते हैं। क्या करें? और वो छोड़ते भी नहीं हैं, ना वो अंडा छोड़ रहे हैं, ना नॉनवेज छोड़ रहे हैं, हम उन्हें नहीं छोड़ सकते। अब घर एक है, किचन एक है और वो हमारे पति हैं, वो हमें कहते हैं कि बनाओगे तो तुम ही। अब एक ही किचन में चिकन भी पक रहा है और एक ही किचन में भगवान की खीर भी बन रही है जब कोई व्रत या त्यौहार आता है, तो क्या करें? क्या उसी बर्तनों में, उसी चूल्हे पे हम भगवान का जब कुछ पर्व आए तो उसमें उनका भोग बना लें और जब हमारे घर वाले चिकन खाएं तो उनके लिए चिकन बना लें? तो क्या करें हम, हमें समझ में नहीं आ रहा है। क्या इससे भगवान को जो भोग लगाएंगे वो भगवान स्वीकार लेंगे? बड़ा विचित्र, बड़ा खतरनाक प्रश्न है ये। देखिए, सनातन धर्म में प्याज और लहसुन तक को खाने की इजाज़त आपको नहीं है। ये राक्षसी भोजन है। तो चिकन, मटन, मुर्गा, मुर्गी तो बहुत बड़ी चीज़ हो गई। अब कुछ लोग कहते हैं कि अगर मुर्गे नहीं खाओगे, बकरे नहीं खाओगे तो सारी दुनिया में मुर्गियाँ मुर्गियाँ हो जाएंगी, बकरे बकरे हो जाएंगे। तो ये सब आपके अपने मन के वहम है, जो जिसने सोचा बचने का एक बहाना सोच लिया, लोगों को पागल बनाने का। तो ऐसा कुछ नहीं है। जो आया है उसकी मृत्यु भी होगी, चाहे मुर्गा हो चाहे इंसान हो। अब प्रश्न ये आता है कि क्या एक ही घर की एक ही किचन में भगवान का भोजन और बाकी घर वालों के लिए चिकन मटन बनाया जाए तो भगवान का प्रसाद क्या शुद्ध रहेगा? तो देखिए, मैं आपको बहुत स्पष्ट तरीके से बता दूं, ऐसा हमारे ऋषि, संत, मुनि, ज्ञानी लोग भी कहते हैं, शास्त्रों में भी लिखा है कि जिस घर में या जिस घर के अंदर एक बार चिकन, मटन, मछली, अंडा बन गया, जिस घर के अंदर, बर्तन की बात नहीं कर रहे हैं, जिस घर के अंदर अगर चिकन, मछली और जो भी चीज़ होता है वो बन गया, नॉनवेज, मांसाहार, तो उस घर की जो रसोई है, चूल्हा है, वही भ्रष्ट हो जाती है। तो अगर आपने उसी बर्तनों में बना लिया, चाहे जितना मांज लें, बढ़िया से बढ़िया मांज लें, नींबू लगा के मांज लें, हो सकता है बर्तन साफ हो जाए, चिकन की बदबू चली जाए, लेकिन उस पात्र में, उस रसोई में बना हुआ जो भोजन होगा, जो ईश्वर को आपने चढ़ाना है, वो ईश्वर के चढ़ाने योग्य नहीं होगा। और इस दुनिया में जो लोग परेशान हैं, उसमें से कई लोग ऐसी गलती करते हैं। तो आप अगर आपके घर पे नॉनवेज बन रहा है, चाहे नहीं बन रहा है, बाहर से लाके भी खाते हैं, गर्म भी करते हैं, तो भी वो रसोई ईश्वर की प्रसाद बनाने के लिए सही नहीं है। वहाँ पे बनाया हुआ प्रसाद नास्तिक हो जाएगा, उसका भोग आप ईश्वर को नहीं लगा सकते हैं। इस बात को ध्यान में रखिए। अब जो खा रहा है उसको खाने दीजिए, वो नहीं मान रहा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप लोग लड़ जाएं। लड़ना नहीं है, समझाना है। आज नहीं तो कल समझ में आ जाएगी, तो छोड़ देंगे। फिर घर बार बार नहीं बदले जाते हैं, बर्तन बदले जा सकते हैं, विधि विधान से घर का शुद्धिकरण कराया जा सकता है, तो फिर आप पवित्र हो जाएंगे। जैसे कहते हैं ना कि गंगा में नहा लिए तो पाप धुल जाते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि उधर से कोई आदमी चोरी करके जाए, गंगा में नहा ले और कहे जी पुलिस नहीं पकड़ेगी, जैसे ही बाहर निकलोगे वैसे ही पकड़ लेगी। तो इसका मतलब ये मत समझिए कि गंगा में डुबकी लगाई तो जज साहब सजा नहीं देंगे चोर को, जज वकील करने की क्या ज़रूरत है, हरिद्वार जाके आदमी हर अपराधी गंगा नहा ले, कहे हमारे पाप मुक्त हो गए, दो घंटे नहा ले बैठ के। तो इसका मतलब ये नहीं। हाँ, पाप क्या होते हैं, वो पाप नष्ट हो जाते हैं जो जाने अनजाने आपसे हो जाते हैं। अब जानबूझ के किया हुआ पाप थोड़ा नष्ट होगा, जाने अनजाने आपसे हो गया और उसका प्रायश्चित कर रहे हैं, आप कान पकड़ के माफ़ी मांग रहे हैं, तो आपको ईश्वर माफ़ कर सकता है, जाने अनजाने, जिसमें आपका कोई स्वार्थ नहीं छुपा था, हो गई गलती, बस गलती, उसके लिए भी कोई ज़रूरी नहीं तुरंत माफ़ी मिल जाए, कुछ वक्त बाद मिलेगी, आपको प्रार्थना करती रहना पड़ेगा ईश्वर से कि मुझे माफ़ करो। ऐसा नहीं कि गंगा में डुबकी लगाई, चार मंत्र पढ़े, दो पूजा करी और भगवान ने माफ़ कर दिया, फिर सारे अपराधी हरिद्वार और जहाँ गंगा बहती वहीं पे बैठे मिलेंगे, नंबर लगेगा कि हमने पांच अपराध किए, हम पांच डुबकी लगाएंगे, हमने दो किए, हम दो लगाएंगे।
बहुत अच्छी तरीके से, स्पष्ट तरीके से चीज़ों को समझने की कोशिश करिए। तो प्रश्न था कि क्या एक ही रसोई में भगवान का भोजन और नॉनवेज बन सकता है? तो नहीं बन सकता। आप लड़िए नहीं, समझाइए, अपनी घर गृहस्थी को चलाइए, घर गृहस्थी में तनाव पैदा मत करिए, समझाइए, समझ जाएंगे तो मान जाएंगे। और उनको अच्छा साहित्य पढ़वाइए, उनको अच्छी अच्छी वेज चीज़ें खिलाइए ताकि उन्हें उन चीज़ों का स्वाद आए, है ना। ऐसा तो नहीं था कि जब पैदा हुए थे तो सबसे पहले मुर्गे की टांग मुंह में थी, सबसे पहले तो दूध पिया था गाय का। ये तो वैसी मानसिक विकृतियों के कारण, वैसे संगत के कारण, वैसे लोगों के साथ उठने बैठने के कारण व्यक्ति नॉनवेज की तरफ चला जाता है। किसी का मांस खाकर कभी किसी को शांति नहीं मिल सकती। आप अपना मांस, आपका मांस कोई खाए काट के उंगली, कैसा लगेगा आपको? उसके अंदर भी वही प्राण है, उसको भी बनाने वाला वही व्यक्ति है, मुर्गे को या मुर्गी को जिसने आपको बनाया, सेम प्राण है। हो सकता है आज आप मुर्गे को काटें, अगले जन्म में मुर्गा आपको काटे, ये तो ईश्वर जानता है, लेकिन ऐसा संभव है। कई बार गलतियां आप करते हैं, उसका रिजल्ट आपके बच्चे भोगते हैं, परिवार के लोग भोगते हैं, तो ये भी संभव है। तो आज जिस चीज़ को खाने में आपको आनंद आ रहा है, हो सकता है अगले जन्म में आप ही किसी का भोजन बन जाएं। तो ये सब चीज़ों को त्यागिए। न जाने, एक मुर्गा है, एक मुर्गी है, एक चिकन है, एक मटन है, एक अंडा है, और दस बारह आइटम और होंगे खाने वाले, ज़्यादा से ज़्यादा दस बारह आइटम ही होंगे ना और खाने वाले। और वेज में देखिए लाखों चीज़ें, हज़ारों चीज़ें, उसका भी आनंद लीजिए। सात्विक भोजन करिए, बुद्धि निर्मल हो जाएगी, परिवार सुखी हो जाएगा और जीवन में आप तरक्की पे तरक्की, तरक्की पे तरक्की करते चले जाएंगे। तो किसी को नॉनवेज प्यार से छुड़वाइए, अपने घर का शुद्धिकरण करवाइए, अपना शुद्धिकरण कराइए और विधि विधान से कराइए, सनातन धर्म के नियमों के अनुसार कराइए। फिर उसके बाद बढ़िया बढ़िया हलवा पूड़ी खाइए और भगवान को भी चढ़ाइए। ठीक है जी। तो प्रश्न जो था उसका उत्तर आपको मिल गया होगा। हरिओम।